हेलो गाईज ये भाई ड्यू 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 temperature जो निकलता है भाई वो भाई 2000-3000 degree Celsius के आस पास चल जाता है तो गलती से भी अगर भाई इस अनार के उपर हमारा हाथ आ जाए तो ये हाथ को भी भाई पूरा आर पार कर सकता है इस वीडियो में जो कुछ भी दिखाया गया है आप इसे कभी भी कहीं भी करने की को सेस्मत कीजिए तो गाई सिंपले यहाँ पर भाई हम लोगों ने स्टैंड कर दिया और यह जो है भाई सबसे पहले अनार का जो उपर वाला ये जो भाग है इसे भाई हम लोग उपर से थोड़ा सा ऐसे छील देंगे ताकि हमारा अनार जो है जल्दी से आसानी से जले ठीक है और गाईज यहाँ पर भाई हम लोग इसे यहाँ पर रख देते हैं और भाई साब वीडियो सुरू करने से पहले एक चीज़ आपको और बता दो कि आप लोग ऐसा बिल्कुल भी घर पर ट्राइम मत किजाएगा क्योंकि यहाँ यहाँ पर भाई हम लोग अपना अनार को जला देते हैं और यह जो है भाई काफी पर्फिक्स जगा लगा है और पर्फिक्स जो इसका उपर भी जाएगा ठीक है तो भाई यहाँ थ्री टू एंड वान कर परे कर परे लोगा है तो परे कहोँ lelang को सुष कि आजः आएगाँ फोग बनाएबätzen परेगा है प्रहार्श को था उन्हाँ है जड़ कि अपको अर्श का था उल चॉपार्श करें तॉर। यह ऐकना बनलोगा आओ को दुपार्श कुछा चार्श का दुपार्श करें टॉपपार्श कि था है पाई साब आप लोग यहां पर देख सकते हैं भाई जो हमारा यहां पर पर्फ्यूम का यानि जो डूडरेंड इस्प्री का भाई जो हमारा इस्प्री था वो भाई उसका कोई अत्ता पता नहीं और कहां गया यूद्ट नो भाई लेकिन जो है काफी ज्यादा खातरनाक यहां पर भाई जो हमारा आनार है वो जल करके भाई खतम हो गया है और गाई वो कहां गया है I don't know क्योंकि भाई यहां पर तो हमें दिख नहीं रहा है भाई साब काफी ज्यादा खतरनाक था मज़ा आ गया भाई और I think वो कुछ धरी गया होगा तो गाई हूप ये चीज़ झाल झाल को ये सुझ झाल